16 साल के लंबे इंतजार के बाद RCV WPL की बिजेता बन चुकी है जिसके बाद RCV के फैंस की खुशी सात्वे आस्वान पर है और IPL ना सही WPL की ट्रॉफी आर्सीवी के पास पहुँच चुकी है प्रॉफी जीतने के बाद सभी के मन में ये आता है आखर फैनल मैच में पिलेर अब दा मैच कौन बना या टूनामेट में सबसे ज़्यादा रन किस ने बनाई सबसे ज़्यादा विक्र लेने वाला गैंदवाज कौन है कौन राज सिक्सर क्वीन तो आप बिल्कुल सभी वीडियो पर आ चुके हैं तो आज की वीडियो में WPL 2024 के सभी आवोर्स की बात करेंगे तो वीडियो सुर्वात करने से पहले अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूला है सबसे पहले बात कर लेते हैं WPL 2024 की बिनर की जो कि हम सभी को पता है RCV ने WPL 2024 का खिता है इसमरती मंदाना की कप्तानी में वहीं मैंग लैनिंग की कप्तानी में दिल्ली उब बिजेता रही वहीं टोनामेंट में 347 रन बनाकर एलिस पैरी ने औरेंज कैप अपने नाम की साथी बेस्ट बॉलिंग फिगर 15 रन देकर 6 विकट पैरी की नाम रहा और ऐसा करने वाली पहली और एकलोती पिलियर बन चुकी है साथी यूवा गैंदवा स्रेंका पार्टन ने परपल कैप अपने नाम की और तेरे विकट लिए साथी इमरजिंग पिलियर आफ दा टूनामेंट भी रही वहीं फाइनल मैच में पिलियर आफ दा मैस सोफी मॉलैनियू रही और फाइनल में एक ही ओवर में तीन विकट लेकर मैच को अपने पच्छ में कर दिया दीपती सर्मा ने गैंद और बन ने दोना से कमाल किया और इसका इनामोने मिला पिलियर आफ दा सीरीज के रूब में साथी डवलू पियर दुजर चौविस की मोच्ट बेलवल पिलियर भी रही टूनामेंट पे सबसे ज़्यादा छक्के सैफाली वर्मान जड़े और डवलू पियर की सिक्सर क्वीन रही बीच छकाओं के साथ भही चौकों की मामली में मैग लैनिंग ने वाजी मारी और टोटल 47 चौके मारे आरसीवी ने सिर्फ प्रॉफी ही नहीं जीती वलकि दिल भी जीते फैर पिले अवर्ड की लिष्ट में पहले स्थान पर रही आरसीवी मैग लैनिंग ने सबसे ज़्यादा चौके ही निमारे साथ ही सबसे ज़्यादा अरसतक भी बनाई चार भही डवलू पियल में एक भी सतक देखने को नहीं मिला लेकिन उच्छतम स्कोर 95 नाबाद हर्मन प्रित कोड के नाम रहा तो ये थे डवलू पियल 2024 की कुछ महत्पूर उपलब्दी और 22 मार्च को IPL सुरू होने वाला है और पहला मैच चैने सुपर किंग्स और रॉल चैलेंजर बेंगलोरू के बीच देखने को मिलेगा IPL के प्रितिक मैच का हल जानने के लिए चैनल को सबस्काइब करें और नोटिफिकेसन के लिए बेल आइकन को दवाना ना भूलें और 22 मार्च को होने वाले आरसेवी और चैनल के मैच में कौन जीतेगा बताना ना भूलें जानकारी अच्छे लेगी तो वीडियो को लाइक करें अपने दोश्तों में सेर करें और IPL से जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्काइब करें नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद मिलते हैं अगले वीडियो में जै हिन्द